हेलो एवरीवन, आज हम सिर्फ दो इंग्रेडिएंट का यूज़ करके बहुत ही रसीले और मुलायम गुलाब जामुन बनाएंगे। तो अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे ना तो बिना झिझक सब्सक्राइब कर दीजिए। सूजी के गुलाब जामुन बनाने के लिए सबसे पहले मैंने कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच घी गरम कर दिया है और जैसे ही घी गरम हो जाए फ्लेम को हम लो कर देंगे और उसमें डालेंगे हम एक कप सूजी। मैंने यहाँ पे बारीक वाली सूजी ली है, लेकिन अगर आपके पास थोड़ी मोटी वाली सूजी होगी ना तो उसे ग्राइंडर में घुमा दीजिए और फिर यूज़ कीजिए। इस तरीके से बीच-बीच में चलाते रहिए और इसे दो मिनट तक हम लो फ्लेम पर भून लेंगे। यहाँ पे हमें सूजी का कलर बिल्कुल चेंज नहीं करना है, इसीलिए फ्लेम को लो ही रखिएगा। अब दो मिनट हो चुका है और हमारी सूजी में से बहुत ही प्यारी खुशबू भी आने लगी है। इसमें हम डाल देंगे दूध। यहाँ पे मैंने कच्चा दूध का यूज़ किया है डायरेक्ट पैकेट से, लेकिन अगर आपके पास बॉइल्ड मिल्क है वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो लगभग डेढ़ कप के आसपास मैंने दूध डाला है इसमें। आप नोटिस करेंगे कि जैसे ही हमने दूध डाला, ये जो सूजी है ना वो सारा का सारा दूध पी गई है और थोड़े ही देर में ये जो मिश्रण है वो एकदम ड्राई हो जाएगा। गैस का फ्लेम अभी भी मैंने लो ही रखा है और इस मिश्रण को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। दूध डालने के बाद बस एक से डेढ़ मिनट के लिए इसे अच्छे से मिक्स कीजिए और फिर हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। प्लेट में निकालने के बाद इसे हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे लगभग एक मिनट के लिए, क्योंकि ये जो मिश्रण है ना वो काफ़ी गर्म है। एक से दो मिनट हो चुके हैं और अब हम इसे आराम से टच भी कर सकते हैं। अब हमें इसे आटे की जैसे गूंदना है, जैसे हम नॉर्मल आटा गूंदते हैं ना चपाती के लिए, उसी तरीके से। अगर आपको ये मिश्रण थोड़ा स्टिकी लग रहा है तो आप अपने हाथों में थोड़ा घी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे इसे अच्छे से गूंदना बहुत ज़रूरी है, वरना हमारे जो गुलाब जामुन है ना वो अच्छे नहीं बनेंगे।
अब मुझे इसे गूंदते हुए पाँच मिनट हो चुका है। चलिए देखते हैं इसके बॉल्स कैसे बनते हैं। नोटिस करेंगे कि ये जो गुलाब जामुन के बॉल्स हैं उसमें काफ़ी सारे क्रैक्स हैं। जैसे ही हम इसे फ्राई करने के लिए डालेंगे ना ऑयल में, ये फट जाएंगे। इसीलिए मैं यहाँ पे पाँच मिनट और इसे गूंद लूँगी। ऐसा करने से आपके जो गुलाब जामुन के बॉल्स हैं ना एकदम स्मूथ बन के रेडी होंगे और तेल में फ्राई करते वक्त वो फटेंगे भी नहीं। इस टिप को ज़रूर याद रखिएगा, एकदम स्मूथ आटा गूंदिएगा यहाँ पे। अब यहाँ पे टेन मिनट्स हो चुका है मुझे गूंदते हुए। देखते हैं अभी बॉल्स कैसे बनते हैं। तो यहाँ देखिए एकदम स्मूथ बॉल बनकर रेडी हो गया है। अब जब ये तेल में डालेंगे ना फ्राई करने के लिए तो ये फटेंगे भी नहीं।
बस इसी तरीके से हम सारे बॉल्स रेडी कर लेंगे। यहाँ पे मैंने एक कप सूजी ली है, तो उसके हिसाब से मीडियम साइज़ के बॉल्स बनाएंगे ना तो पंद्रह से सोलह बॉल्स आराम से बन जाएंगे। यहाँ पे हमारे सारे बॉल्स बनकर तैयार हैं। चलिए ऑयल गरम करते हैं इन्हें फ्राई करने के लिए। आप इन्हें चाहे तो घी में भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे तेल में फ्राई करूँगी। लो फ्लेम पर इसे दो मिनट के लिए गरम किया था मैंने और एक छोटा सा बॉल डाल के देखा है। जैसे ही मैंने एक छोटा सा बॉल डाला ना, वो एकदम धीरे धीरे करके ऊपर आया है, मतलब जो टेम्परेचर है वो एकदम परफेक्ट है। अगर वो बॉल एकदम से ऊपर आ जाता ना, मतलब टेम्परेचर थोड़ा हाई है, इसे हमें कम करना पड़ेगा। एक एक करके मैंने सारे बॉल्स डाल दिए हैं और जब तक हमारे गुलाब जामुन के बॉल्स फ्राई होंगे ना, तब तक सिरप रेडी करेंगे। सिरप बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक कप चीनी ली है और एक कप पानी का यूज़ किया है। जैसे ही चीनी मेल्ट हो जाए, इसमें इलायची डालेंगे और थोड़ा सा नींबू का रस डालेंगे। दूसरी ओर गुलाब जामुन के बॉल्स भी फ्राई हो गए हैं। इन्हें तुरंत एक एक करके सिरप में डाल दीजिए। एक मिनट के लिए इसे हम बॉईल कर लेंगे और फिर इसे ढककर रख देंगे दो घंटे के लिए। दो घंटे बाद गुलाब जामुन ने सारा रस पी लिया है और देखिए कितना मज़ेदार बनकर तैयार हुआ है, बहुत ही सॉफ्ट और रसीला। आप चाहे तो इसे ठंडा सर्व कीजिए या नॉर्मल टेम्परेचर का सर्व कीजिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए और Tastyvegrecipe को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching, bye.